आप सभी को शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। 3 अक्टूबर से लेकर 12 अक्टूबर तक शारदीय नवरात्रि चलेंगे और ये नवरात्रि सभी के लिए बहुत ही विशेष होता है। हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हमारे संस्थान में नवचंडी अनुष्ठान का आयोजन इन नवरात्रों पर किया जा रहा है। अगर आप माँ दुर्गा के 9 स्वरूपों का आशीर्वाद प्राप्त कर अपने जीवन में सफलता को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो इस अनुष्ठान से जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। ओम ब्रह्मचारिणी नमः। नवरात्रि का दूसरा दिन है और नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा आराधना की जाती है। ये ज्ञान, तपस्या और वैराग्य की देवी मानी जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी बेहद शांत, सौम्य और मोहक है। मान्यता है कि माँ के इस रूप को पूजने से व्यक्ति को तप, त्याग, वैराग्य और सदाचार जैसे गुणों की प्राप्ति होती है। माँ के इस स्वरूप को पूजने से साधक अपने फल को प्राप्त करता है। उसकी साधना और उसकी उपासना से जीवन की हर समस्या, हर संकट उसका दूर हो जाता है। विद्यार्थियों के लिए माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा बहुत ही फलदायी मानी गई है। यदि किसी कुंडली में चंद्रमा के कमजोर होने की दिक्कत आ रही हो तो उसे माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना जरूर करनी चाहिए। उस उनकी पूजा आराधना से वीक चंद्रमा स्ट्रांग हो जाएगा, फोकस बढ़ेगा और सफलता आपके जीवन में आप सुनिश्चित कर लेंगे। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 4 अक्टूबर शुक्रवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। तो अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि आज है, जो कि 5 अक्टूबर प्रातः काल पाँच बजकर तीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद तृतीया तिथि प्रारंभ हो जाएगी। चित्रा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि शाम छह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद स्वाति नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज तुला राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। वैधृति योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह दस बज के तीस मिनट से दोपहर बारह बजे तक रहेगा। दिशा शूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो जौ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज मैं आपको बताऊंगी कि माँ को आपको राशिगत क्या भोग लगाने चाहिए। तो इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रह सकते हैं। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सातवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन व्यापार में वृद्धि करेगा। आज के दिन कपड़ों का व्यापार अगर आप कर रहे हैं, कोई बिजनेस आप फैशन से संबंधित कार्यों में कर रहे हैं या फिर कॉस्मेटिक का काम कर रहे हैं या फिर फूड सप्लाई का काम कर रहे हैं, पैक्ड फूड का काम कर रहे हैं, तो इन सभी कार्यों में आज के दिन आपको बड़ी सफलता प्राप्त होगी। लाइफ पार्टनर के साथ में आप अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। दाम्पत्य जीवन के सुखों का भरपूर आनंद लेते हुए दिखाई देंगे। आपको मेष राशि वालों को माता रानी को दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई या खीर का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आप कोई रमणीक स्थल की यात्रा कर सकते हैं। परिवार के साथ आप अच्छा और क्वालिटी टाइम इस यात्रा में बिताते हुए दिखाई देंगे, जिससे आपकी फैमिली के साथ बॉन्डिंग अच्छी होगी। आज के दिन आपके शत्रु भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। आप अपने कार्यों को थोड़ा सा गोपनीय तरीके से करें तो आपको और अधिक सफलता प्राप्त होगी। ननियाल से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। वृषभ राशि के जातकों को नवरात्रि में सफेद चीजों से बनी हुई मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेने से बचें। कोई भी कार्य करें तो सोच समझकर उस कार्य में आगे बढ़ें। आज के दिन कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में बड़ी सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन व्यापार में कुछ दिक्कतें और कठिनाइयां आ सकती है, धैर्य के साथ अपने कार्यों को करें। इस राशि के लोगों को मां को शक्कर और पंचामृत का भोग लगाना शुभ फलदायक रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन मां के साथ वाद विवाद की स्थितियां समाप्त हो जाएगी। कोई कठिन काम आज आपका सॉल्व हो जाएगा। वहीं आज के दिन घर में कोई लग्जीरियस आइटम की खरीदारी आपके द्वारा की जा सकती है। अच्छा और क्वालिटी टाइम मित्रों के साथ बिताएंगे। कर्क राशि के लोग दही, चावल और बताशे का भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं सिंह राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आप सुख साधन संपन्न रहेंगे। आज के दिन इनर स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी। भाई बहनों के साथ में संबंध और अधिक मधुर और प्रगाढ़ होंगे। उनकी सहायता से कोई बड़ा नुकसान आज के दिन टल जाएगा। सिंह राशि के जातकों को गुरुवार को लाल वस्त्र और गुड़ का दान करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन कुटुंब में सम्मान बढ़ाएगा। आज के दिन परिवार में मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं। वहीं आज के दिन प्रोफेशनल लाइफ में भी कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको अपने अधिकारियों से प्राप्त होगी। कन्या राशि के जातकों को माँ को दूध और चावल से बनी खीर का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आपका आकर्षक व्यक्तित्व हर व्यक्ति को भाएगा। कलाकारों के लिए आज का दिन बड़ी सफलता का रहेगा। कोई बड़ा प्रोजेक्ट आज के दिन आपको प्राप्त हो सकता है। आज के दिन आप अपने परिवार के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। तुला राशि के जातकों को शहद का भोग मां को लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी काम न करें। खर्च की स्थितियां बढ़ सकती है, अपने खर्चों को नियंत्रित करके चलें। आज के दिन स्ट्रैटेजी बनाकर चलें और गुप्त तरीके से कार्य करें। आज के दिन न तो किसी से उधार लें, न ही किसी को उधार दें। वृश्चिक राशि के जातकों को गुड़हल का फूल मां को चढ़ाकर गुड़ का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियों को बढ़ाएगा। आज के दिन लेवल और सर्कल बढ़ेगा। आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यक्रम घर में हो सकते हैं। विवाह योग्य हो चुके हैं तो आपको शादी सगाई जैसे न्योते आज के दिन प्राप्त होंगे। धनु राशि के जातकों को माँ को कोई भी पीले कलर की मिठाई और तिल का तेल जरूर अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको कोई भी कार्य करने में कठिनाई नहीं होगी। अधिकारी आपसे प्रसन्नचित नजर आएंगे। सहकर्मियों के लिए आप आइडियल साबित होंगे। आज के दिन उनके सहयोग से आप कोई बड़ा प्रोजेक्ट समय से पहले ही पूरा कर लेंगे। इस राशि के लोगों को मां को नारियल की बर्फी का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। अधूरे कार्य पूरे होंगे। आज के दिन यात्राएं सुखम सुगम होगी। आज के दिन कोई सोचा समझा कार्य तय समय से पहले ही पूरा हो जाएगा, जिससे उसमें आपको बहुत अच्छा लाभ भी प्राप्त होगा। आज के दिन आपका मित्रों के साथ अच्छा समय बीतेगा। कुंभ राशि के लोग हलवा, चना पूरी, खीर आदि का भोग मां को लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन यात्राओं से भरा रहेगा, परंतु यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन जानवरों से थोड़ा सा सावधान रहें और गुप्त तरीके से अपने कार्यों को करें। मीन राशि के लोगों को मां को केला, पीला फूल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। तो ये है 4 अक्टूबर शुक्रवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।